हमारी प्रॉब्लम है। इसको जो समझ गया वो डायमंड बन जाएगा और जो नहीं समझ पाया वो लटका रह जाएगा। लेकिन जैसे ही दो साल, तीन साल, छत्तीसवें चैनल तक पहुँचते हैं, उसके बाद पैसा यहाँ ऐसे आते हैं जैसे नल खोल दो, पैसे की बरसात होती है। अब बदलाव क्या करना है? पहला हमने बताया मेंटल स्टेटस की बदलाव, दूसरा वर्किंग स्टाइल की बदलाव, और तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट बदलाव जो आपको अपने अंदर करना है, नेक्स्ट, काम की बदलाव। काम करने के तरीके में आपकी बदलाव होनी चाहिए। और जो सबसे काम क्या क्या होता है हमारे यहाँ, काम किस किस तरीके से होता है, चार पाँच तरीके हैं, पीछे आप देख रहे होंगे हम लोग किन किन तरीकों से काम करते हैं। सबसे पहला one by one. One by one का मतलब होता है कि हमने किसी को कॉल किया, हेलो जी नमस्कार, कैसे हैं सर, बहुत बढ़िया जी, एक घंटे का टाइम निकालिए, एक बढ़िया अपॉर्चुनिटी हमारे पास, आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। अगला बंदा हमें टाइम देता है और हम जाकर उसको प्लान दिखाते हैं। ऐसा होता है ना, इसको हम बोलते हैं वन बाई वन प्लान करना, राइट। ये काम कंटिन्यू करते रहना है आपको। करोगे? करोगे? अब इसमें एक चैलेंज है। चैलेंज क्या है? हम सबको पीछे एक स्टेपनी चाहिए होता है अपलाइन के रूप में। हमारे साथ अपलाइन ना जाए तो हम प्लान ही नहीं करवाते। कितने ऐसे लोग हैं जो इस हॉल में बैठे हैं और खुद प्लान कर लेते हैं? वो लोग हाथ नीचे करो जो झूठ बोल रहे हो। बाकी लोग खुद, ये सारे लोग जितने हाथ ऊपर किए हो खुद प्लान कर लेते हो? सही में कर लेते हो या करते भी हो? सच बोलो। अच्छा, हाथ फिर से ऊपर करना सारे लोग। आप सब खुद प्लान कर लेते हैं? अब दिल से बोलना, आपको कसम है उनकी जिनको आप सबसे ज्यादा प्यार करते हैं। कितने ऐसे लोग हैं जो डेली प्लान करते हैं? वो हाथ ऊपर रखना, बाकी नीचे। ये देखो डायमंड, एक बार खड़े होके देखो, खड़े हो जाओ, यही है असली योद्धा। बस ना ना हल्ला मत करो, अभी असली ट्रीटमेंट तो उनका बाकी है। जिनके हाथ नीचे है वो हाथ ऊपर करो, जिनके खड़े वो नीचे कर लो। नहीं किए तो मैं कैमरा ओपन करवाऊंगा, इसमें चलवाऊंगा रिवर्स करवा के। अब अब अपलाइन सारे खड़े हो जाओ, डायमंड सारे खड़े हो जाओ और देखो ये है नकारे, इन्हीं की वजह से सेल बढ़ नहीं रहा है।
समझ में आ रहा है? अच्छा ये कितने खुश हैं वो तो देखो। जैसे प्लान न करके इस दुनिया का कितना बड़ा पुण्य का काम करते होंगे ये लोग। हाथ फिर ऊपर करना अभी वाले। तो क्या चाहते हैं आप लोग? बदलाव। तो आज के बाद क्या करना है? क्या करना है? क्या करना है? प्लान करना है। करोगे? पक्का? कितने लोग करोगे? अब मैं आपकी ताकत समझाता हूं। इस हॉल में कितने लोग बैठे हैं सर वैसे? 1500 लोग। ये 1500 लोग डेली अगर एक प्लान करेंगे ना, तो डेली 1500 प्लान, 150 ज्वाइनिंग हर दिन आएगी। पूरे सप्ताह के अंदर ये पूरी टीम मिलके कम से कम 7000 सेल क्लोज करेगी। 7000। अगर एक प्लान भी डेली किया तो, एक प्लान भी। मेरे दोस्त आपको पता है, हम लोग इस बिजनेस को ना अकेले मापते हैं, इसलिए हमें यह धंधा बड़ा छोटा दिखाई देता है। समझ में आ रहा है? एक बार एक बहुत अच्छा बिजनेसमैन था, चलहाक था, किसी कारणवश उसका धंधा खराब हो गया। राजा के घर में बेटा हुआ था। पुराने समय में राजा रजवाड़े बड़े जबरदस्त होते थे, पार्टी उटी दबा के देते थे। उनके घर में बेटा हुआ था और उन्होंने बोला कि पूरे जनता के लिए दरबार खुली है। मैं कहानी सुना रहा था, राजा के यहां लड़का हुआ और वो जो बिजनेसमैन था जिसका बिजनेस खराब हो गया था, राजा ने ऐलान किया कि सबकी मुराद पूरी करूंगा, आजा। तो बिजनेसमैन भी चला गया। तो राजा सबको गिफ्ट दे रहा था कुछ ना कुछ। बहुत ध्यान से समझना, पावर क्या है इस बिजनेस की। पहुंचा गिफ्ट लेने के लिए, सबसे राजा ने सब कुछ मांगा, कोई सोना, कोई चांदी, कोई जमीन, कुछ जो भी मांगा, लोगों की मुराद पूरा कर दिया। तो बिजनेसमैन बड़े होशियार होते हैं, वो ASCLEPIUS का फाइटर था एक्चुअल में, है ना। और ASCLEPIUS में भी वो डायमंड बन गया था, गलती से बिजनेस खराब हो गया था उसका। तो पहुंचा राजा के दरबार में, राजा ने बोला, बोल तुझे क्या चाहिए? चावल चाहिए। क्या बोला? एक चावल। राजा को बड़ा गुस्सा आया, बोला, सूली पे चढ़ा दो साले को। हिम्मत कैसे हुई राजा के सामने एक चावल केवल मांगने की? तो नेटवर्कर तो होशियार होते ही हैं। उसने बोला, महाराज, पूरी बात तो सुन लो। मुझे शतरंज के खाने में चावल चाहिए और पहले खाने में एक चावल चाहिए, दूसरे में दो चावल चाहिए, तीसरे में चार चावल चाहिए, चौथे में आठ चाहिए, नौवे में सोलह चाहिए और ऐसे स्क्वायर के क्रम में भरते भरते शतरंज के कितने खाने होते हैं? सिक्सटी फोर। सिक्सटी फोर खाने में पूरे भर के मुझे केवल चावल चाहिए। राजा को लगा एक आध मुट्ठा की बात कर रहा होगा। बोला, सोच ले, अभी भी वक्त है। अब नेटवर्कर कॉन्फिडेंस में था। बोला, महाराज, सोच लिया। बोला, यार बेवकूफ़ी कर रहे हो, सोना चांदी मांगो, मांग भी रहे हो तो चावल क्या मिलेगा? बोला, महाराज, आप तो बस चावल दे दो हमें। राजा ने मुनीम को ऑर्डर दिया, मुनीम, इसकी मुराद पूरी करो और चौसठ खाने में जैसे ये बोल रहा है स्क्वायर करके चावल भर के दे दो। अब मुनीम बोल रहा है कि राजा पागल हो गया है तू। हाँ मत बोलना, तुझे पता नहीं है ये ASCLEPIUS WELLNESS में काम किया है, क्या करवा देगा तुम्हारा। तो राजा सुना ही नहीं उसकी बात। बोल रहा है, मुनीम चुप, छोटी सी तो डिमांड किया है, पूरा कर। और नेटवर्कर मने मन खुश हो रहा था। प्रोसेस शुरू हुई। राजा ने बोला, चल दे इसका। और मुनीम बोला, महाराज बर्बाद हो गए तुम, बेटा क्या आया तू हुए बर्बाद, किसके सामने तूने मुंह खोल दिया। तो हमारे यहाँ होता है ना, कोई बोले हाँ जी ज्वाइन करना है तो तुरंत दो आईडी घुसेड़ देते हैं पीछे से। सर अट्ठारह से सत्तर करोड़ तो तीन से दो करोड़ दस लाख। जब कैलकुलेशन शुरू हुआ, होना शुरू हुआ तो एक चावल, दूसरे में दो, फिर चार, फिर आठ, फिर सोलह, फिर बत्तीस, फिर चौंसठ, फिर एक सौ अट्ठाईस, फिर दो सौ छप्पन, पाँच सौ बारह, है ना, बारह सौ चौबीस, ऐसे करके पंद्रह सोलह खाने तक एक लाख दो लाख चावल पहुंचे। तो एक लाख दो लाख चावल में क्या हुआ, एक कटोरी, दो कटोरी, तीन कटोरी, चार कटोरी, पांच कटोरी चावल केवल भरा। तो राजा को बड़ी हंसी आ रही थी, बोला मेरे सामने तौलना पड़ेगा। राजा को बड़ी हंसी आ रही थी। जैसे ही सत्रहवें खाने में पहुंचा तो राजा का पूरा भंडार कक्ष खाली।
अठारहवें खाने में पहुँचा तो राजा और राजा के पड़ोसी का भंडार कक्ष खाली। पच्चीसवें, तीसवें खाने तक पहुँचते पहुँचते जब कैलकुलेशन बैठना शुरू हुआ तो पूरा पृथ्वी के जितने चावल थे सबका कैलकुलेशन निकल के आ गया। और चौसठवें में तक बात पहुँची ही नहीं। ये होती है नेटवर्किंग की ताकत। ये होती है इस इंडस्ट्री की ताकत। शुरुआती दौर में बिज़नेस हमें समझ में नहीं आता। एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन जब हम काम करते हैं तो हमें कुछ नहीं नज़र आता, लोटा भी नहीं भरता, ग्लास भी नहीं भरता, कटोरी भर भर के आते हैं बस। तो हमें लगता है कहाँ भिड़े हुए हैं भाई साहब। लेकिन जैसे ही दो साल, तीन साल, छत्तीसवें चैनल तक पहुँचते हैं, उसके बाद पैसा यहाँ ऐसे आते हैं जैसे नल खोल दो, पैसे की बरसात होती है। प्रॉब्लम यह है ना कि हम लोग भी उस राजा के जैसे हैं, हम दूर तक देख ही नहीं पाते। हमारी सोच तो तुरंत में लटका रहता है। मैं दो प्रश्न आपसे करता हूँ। आपको 20 दिन के लिए 500 करोड़ रुपए दे दिया जाए, कितना? 500 करोड़ रुपए दे दिया जाए 20 दिन के लिए। और दूसरा, मैं आज आपको एक रुपए दूँ, कल आपको दो रुपए दूँ, फिर आपको चार रुपए दूँ, फिर तीसरे दिन आठ रुपए दूँ, हम आपको इस तरीके से करके पैसे का डिस्ट्रीब्यूशन करें, एक साल तक आपको पैसा देंगे। कौन सा ऑप्शन चूज़ करोगे? नहीं करते, यही तो प्रॉब्लम है। ये बात समझ में तो आती है, लेकिन हम सेकंड ऑप्शन चूज़, क्योंकि अगर करते तो इतना बढ़िया बिज़नेस मिलने के बाद फिर नौकरी के पीछे क्यों भागते? यही हमारी प्रॉब्लम है। इसको जो समझ गया वो डायमंड बन जाएगा, और जो नहीं समझ पाया वो लटका रह जाएगा। तो आप इतनी बड़ी सोच वाले सिस्टम के साथ काम कर रहे हैं, इतने बड़े स्कोप के साथ आप काम कर रहे हैं माय डियर फ्रेंड, सोच के देखिए। और इतने बड़ा सिस्टम को जब आप लोगों के सामने प्रेजेंट करने के लिए जाएँगे, सत्तर करोड़ की अपॉर्चुनिटी प्रेजेंट करने के लिए जाएँगे, तो लोग आपके ऊपर विश्वास नहीं करेंगे।